Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the daily current affairs discussion. तो गाइस आज की तारीख से जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट CurrentAffairs बनेंगे उन सभी CurrentAffairs को हम यहाँ पर डिटेल में डिस्कस करेंगे। ये वीडियो यूपीएससी और स्टेट पीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो चलो शुभारंभ करते हैं, बट उससे पहले अगर आप लोगों को इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Pdf link के नाम से एक लिंक दिया गया है, उस लिंक के थ्रू आप लोग मेरे टेलीग्राम चैनल तक पहुंच जाओगे। अगर इस तरीके से टेलीग्राम चैनल नहीं मिलता है तो एक और बहुत सिंपल सा तरीका है, डायरेक्टली टेलीग्राम ऐप को डाउनलोड करना, सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav Education, आपको ये वाला चैनल मिल जाएगा। यहाँ से आप लोग डेली बेसिस पर इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर पाओगे। साथ ही साथ में अगर आप लोग मुझसे पर्सनली कनेक्ट करना चाहते हो तो इंस्टाग्राम पर जा सकते हो और अगेन सर्च बॉक्स में टाइप करना है Deepak Yadav Education, आपको ये मेरा प्रोफाइल मिल जाएगा। यहाँ पे कनेक्ट कर कर आप लोग अपनी क्वेरीज को मेरे साथ में डिस्कस कर सकते हो। At the last discussion start करने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी बात शेयर करूंगा, जैसा डेली बेसिस पर करता हूं। मॉर्निंग में एक one of the best video upload होता है करंट अफेयर का, जहां पे द हिंदू, इंडियन एक्सप्रेस के अलावा भी इंपॉर्टेंट सोर्सेज को इंक्लूड करके कंपाइलेशन आपको प्रोवाइड करवाया जाता है डेली बेसिस पर। साथ ही साथ में वो वीडियो आपको मॉर्निंग में सात बजे मिल जाता है, सात से सात दस, सात पंद्रह हो जाते हैं, इतने टाइम के बीच में आपको वो वीडियो मिल जाता है। उसके साथ साथ हर रोज़ रात में आठ बजे हम लोग अपने MCQs की प्रैक्टिस करते हैं। तो काफ़ी सारे क्वेश्चंस यानी काफ़ी सारे CurrentAffairs जो आप पढ़ चुके हो उसी के बेसिस पर MCQs तैयार किए गए हैं। तो इस वीडियो के अंदर हम लोग CurrentAffairs थ्रू MCQs को कवर करते हैं और जो भी MCQs होंगे वो सारे के सारे एडवांस लेवल के होंगे, जैसा यूपीएससी prelims में पूछे जाते हैं। UPSC prelims pattern based MCQs आपको यहाँ पे मिलते हैं। इससे क्या होगा, आप लोग prelims के लिए मेंटली प्रिपेयर हो जाओगे और वहां पे जब क्वेश्चन सॉल्व करने बैठोगे तो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलने वाली है। स्टार्ट करते हैं और ये है हमारा सबसे पहला एमसीक्यू। अब इसके बारे में दो दिन पहले मैंने आपको द हिंदू के वीडियो में पढ़ाया था। किस चीज़ के बारे में चर्चा की गई है, तो वो है एनआईआरएफ रैंकिंग्स के बारे में। एनआईआरएफ क्या है? यह है नेशनल इंस्टीट्यूशनल रैंकिंग फ्रेमवर्क। अब देखो क्वेश्चन क्या बोलता है, उससे पहले मैं आपको बता दूं कि ये चर्चा में क्यों आया। इंडियन एक्सप्रेस आपको देखेगा, इंडियन एक्सप्रेस के साथ साथ द हिंदू या फिर जितने भी आर्टिकल्स है वो सब ऑलरेडी इसको कवर कर चुके हैं। तो एनआईआरएफ रैंकिंग जो है साल 2022 की, इसके अंदर आईआईटी मद्रास ने टॉप किया है, ऐसा यहाँ पे रिपोर्ट पब्लिश हुआ। आईआईटी मद्रास के अलावा जितने भी हमारे इंस्टीट्यूट्स हैं, यूनिवर्सिटीज़ हैं, उसके बाद मेडिकल कॉलेजेस हैं, इन सब के अंदर कोई ना कोई टॉपर निकल कर आया है, मतलब वो बेस्ट इंस्टीट्यूट है, बेस्ट यूनिवर्सिटी है।
ठीक है ना। तो इन इंस्टीट्यूट्स यूनिवर्सिटी की रैंकिंग्स को तैयार करता है एनआईआरएफ रैंकिंग। तो ये साल 2022 का एडिशन है, ध्यान रखना, साल 2022 का। अब क्या बोला गया यहाँ पर, बोला ये जा रहा है कि एनआईआरएफ रैंकिंग के संबंध में दो स्टेटमेंट दिए गए हैं, बताना यह है कि कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। पहला स्टेटमेंट ये बोलता है कि NIRF that is national institutional ranking framework 2022, इसको लॉन्च किया गया था मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के थ्रू। दूसरा स्टेटमेंट बोलता है एनआईआरएफ रैंकिंग 2022 की जब हम लोग बात करते हैं तो इसमें सिर्फ और सिर्फ हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस को ही रैंक दी जाती है, हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस को ही यहाँ पे इंक्लूड किया जाता है। तो दोनों स्टेटमेंट में से कौन सा स्टेटमेंट सही है? ऑप्शन ए बोलता है one only, option B two only, option C दोनों करेक्ट हैं, या फिर ऑप्शन डी दोनों में से कोई सा भी करेक्ट नहीं है। अब देखो करना क्या है, आपको वीडियो को पॉज करना है और एक बार खुद से यहाँ पे ट्राई करने की कोशिश करना। ऑनेस्टली अगर आपने खुद सॉल्व कर लिया मज़ा आ जाएगा। आप लोग यहाँ पे प्रीलिम्स के लिए लगातार तैयार हो रहे हो, क्योंकि डेली बेसिस पर जो लोग मुझे स्टार्टिंग से फॉलो कर रहे हैं, खासकर इस Prelims Cracker सीरीज के अंदर, उनके अंदर बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट आ चुका है। पहले वो बहुत कम क्वेश्चन सॉल्व कर पा रहे थे, आज के टाइम पर काफ़ी सारे क्वेश्चन सॉल्व कर पा रहे हैं। उसमें एक हेल्प उनको मॉर्निंग वाले वीडियो से भी मिल जाती है, क्योंकि इस पर्टिकुलर टॉपिक के बारे में मैं मॉर्निंग के वीडियो में ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूँ। अब यहाँ पे मैंने आपके सामने एक क्वेश्चन भी रख दिया है, अब उस टॉपिक के संबंध में आपने क्वेश्चन भी कर लिया तो वो टॉपिक आपका पूरी तरह से तैयार हो जाता है। तो कोशिश करो। चलो इसके आंसर को देखते हैं। वैसे इसका करेक्ट आंसर आपको सी देखने को मिलेगा, इसमें दोनों ही ऑप्शन करेक्ट हैं। अब एक एक करके हम लोग इन स्टेटमेंट्स को डिकोड करते हैं। एक्सप्लेनेशन में फर्स्ट स्टेटमेंट क्या बोलता है, जो मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन है, बिल्कुल सही बात है, इसी ये इसी ने नेशनल इंस्टीट्यूशनल रैंकिंग फ्रेमवर्क को पब्लिश किया है। और आपको ध्यान रखना है, मैंने आपको बताया ये साल 2022 वाली रैंकिंग है, साल 2022 का एडिशन है, लेकिन आप लोग जब नंबर वाइज देखोगे तो ये सातवां एडिशन है, मतलब इससे पहले छह बार और ये रिपोर्ट आ चुकी है। साल 2022 की ये सातवीं रिपोर्ट है, इससे पहले 2021 में आई होगी, 2020 में आई होगी, 2019 में आई होगी, तो ऐसा लगातार ये रिपोर्ट्स पब्लिश हो रही हैं, ठीक है ना। क्लियर हो गई बात। अब ये बात ध्यान रखना, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन ने इसको पब्लिश किया है, ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन यूपीएससी पूछता है, तो इसी की वजह से स्टेटमेंट वन जो है वो बिल्कुल करेक्ट है। अब आते हैं दूसरे स्टेटमेंट पर। दूसरा स्टेटमेंट बोलता है कि जो ये एनआईआरएफ है इसके अंदर सिर्फ और सिर्फ हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस को ही इंक्लूड किया जाता है, तो ये बात भी बिल्कुल सही है। तो एनआईआरएफ जो रैंकिंग तैयार की जाती है इसके अंदर जो हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस होते हैं उन्हीं को इंक्लूड किया जाता है बस, ठीक है ना। तो इस वजह से स्टेटमेंट टू भी हमारा करेक्ट हो जाता है। अब इंस्टीट्यूशंस के अंदर अलग अलग हम लोगों ने कैटेगरीज बांट रखी है। मतलब ये जब रैंकिंग्स को तैयार करते हैं तो इसमें अलग अलग ग्यारह कैटेगरीज को बांटा गया है। जैसे एक कैटेगरी यूनिवर्सिटीज़ गए, यानी कि हमारे देश में जितने भी यूनिवर्सिटीज़ हैं उनकी रैंकिंग अलग रहेगी, इंजीनियरिंग कॉलेजेस की अलग रहेगी, कॉलेज की अलग होगी, medical, management, pharmacy, law, architecture, dental, उसके बाद रिसर्च, इस प्रकार से अलग अलग यहाँ पे कैटेगरीज को बांट दिया गया है, ठीक है ना। ये बात ध्यान में रखना। क्लियर हो गया? तो मतलब आप आराम से अगर कोई क्वेश्चन आएगा तो आप सॉल्व कर पाओगे एनआईआरएफ से संबंधित। अब मैं आपको एक बात और बता देता हूँ, ये वीडियो के अंदर हम लोग करंट अफेयर भी पढ़ रहे हैं और MCQs को भी कवर कर रहे हैं। तो ये तो हम लोगों ने एमसीक्यू को सॉल्व कर लिया। अब साथ ही साथ मैं आप लोगों को करंट अफेयर बता देता हूँ, ये चर्चा में क्या है, एनआईआरएफ क्या होता है, तो इशू क्या है वो भी मैं आप लोग को समझा देता हूँ। देखो जो एनआईआरएफ है, ये इसको, ये जो रैंकिंग है खासकर इसको अप्रूव किया गया या फिर इसको रिलीज किया जाता है मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के थ्रू। साल 2015 से हम लोग इसको रिलीज कर रहे हैं, ठीक है। उसके बाद हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस को इसके अंदर इंक्लूड किया जाता है, ये भी हम लोगों ने कवर कर लिया है। उसके बाद में यहाँ पर क्या मेंशन किया जाता है कि जो गवर्नमेंट रन educational इंस्टीट्यूशंस है, यानी कुछ ऐसे educational इंस्टीट्यूशंस जिसको सरकार चला रही है, उनका पार्टिसिपेशन होना इस पर्टिकुलर रैंकिंग के अंदर वो मैंडेटरी था, ध्यान रखना, उसको मैंडेटरी किया गया है, यानी वो कंपलसरी है। अब हम लोग जब इन यूनिवर्सिटीज़ की, इंजीनियरिंग कॉलेजेस की जब इनकी रैंकिंग को तैयार करते हैं तो किस बेसिस पर तैयार की जाती है? पांच चीज़ों को देखा जाता है। अगर इन पांच चीज़ों के अंदर जो भी यूनिवर्सिटी या जो भी हमारे हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन बेस्ट होगा उसकी रैंकिंग ऑब्वियस सी बात है ऊपर होगी, और जो इन पांच चीज़ों में बेस्ट नहीं होगा उसकी रैंकिंग नीचे होगी। अब वो पांच चीज़ें कौन कौन सी हैं? टीचिंग लर्निंग रिसोर्स कैसा है, research professional practice, graduation outcome क्या देखने को मिलता है, आउटरीच एंड इंक्लूसिविटी और पीयर परसेप्शन। ये आपको पांच चीज़ें देखने को मिलती हैं। इन पांच पैरामीटर्स के बेसिस पर इन रैंकिंग्स को तैयार किया जाता है। अब ये ग्यारह कैटेगरीज होती हैं, ये ऑलरेडी मैं आपके साथ में डिस्कस कर चुका हूँ। एक और क्वेश्चन दिमाग में आएगा, सर ज़रूरत क्या थी इस रैंकिंग की, चल तो रहा था मामला, कोई नीड थी इसकी क्या? देखो अब इसकी नीड क्या थी मैं आपको समझाता हूँ। अभी क्या होता है ना, दुनिया भर की यूनिवर्सिटीज़ की रैंकिंग तैयार करने वाली भी हमारे पास में एक रैंकिंग है। क्या बोल रहा हूँ, दुनिया भर के अंदर जितनी भी यूनिवर्सिटीज़ हैं उन सबको एक रैंक के अंदर लाने वाली एक रैंकिंग तैयार की जाती है, उसका नाम है क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग। और एक और है वो है Times Higher Education World University ranking. ये क्या करती हैं, दुनिया भर की यूनिवर्सिटीज़ को इस रैंकिंग के अंदर रखती हैं। इसमें इंडिया की यूनिवर्सिटीज़ की रैंकिंग भी है, अमेरिका की भी है, जितने भी यहाँ पर कंट्रीज़ हैं उनकी यूनिवर्सिटीज़ की रैंकिंग को तय किया जाता है, ठीक है ना। अब होता क्या है, भारत भी कुछ इस प्रकार की रैंकिंग डेवलप करना चाहता है। यानी भारत का भी प्लान यह है कि जो ये एनआईआरएफ है, जिसमें हम लोग अभी सिर्फ और सिर्फ हमारे देश की हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस को इंक्लूड करते हैं, आने वाले टाइम पे हमारी प्लानिंग ये है कि हम लोग इसको इंटरनेशनल लेवल पर लेकर आएँ और ये इंडिया की रैंकिंग होगी जिसमें इंडिया इस पूरी रैंकिंग को कंडक्ट करेगा और दुनिया भर की यूनिवर्सिटीज़ को इसके अंदर रखेगा, जिससे हमारी रैंकिंग की भी जो वैल्यू है वो पूरे दुनिया भर के अंदर यहाँ पर देखी जाएगी। तो ये हमारा एक लॉन्ग टर्म प्लान है, इसी की वजह से हम लोग इसको लॉन्च कर चुके हैं। अब उसके बाद साल 2022 की जो एनआईआरएफ की रैंकिंग है, इसके अंदर कितने इंस्टीट्यूट्स ने पार्टिसिपेशन किया है, तो 7000 से भी ज़्यादा इंस्टीट्यूट्स ने पार्टिसिपेट किया था इस पर्टिकुलर रैंकिंग के अंदर साल 2022 में। क्लियर हो गया। अब जब आप लोग देखोगे ना, ये मैंने बताया 11 कैटेगरीज है हमारे पास, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11, ये आपको 11 कैटेगरीज देखने को मिलती हैं इस रैंकिंग के अंदर। अब जैसे ओवरऑल बात करते हैं, ओवरऑल मतलब क्या है कि ओवरऑल में पूरा का पूरा डेटा इस रैंकिंग का अगर हम लोग पूरे डेटा में देखें, यानी जितने भी हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस को 7000 से ज़्यादा इंस्टीट्यूशंस को इंक्लूड किया गया है, सब में अगर हम लोग देखें तो किसने टॉप किया, तो उसमें आईआईटी मद्रास ने टॉप किया है, फर्स्ट पर है, आईआईएससी बैंगलोर सेकंड पर है, आईआईटी बॉम्बे थर्ड पर है। ठीक है, हमारे देश के टॉप 3 हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस हैं। तो ये तो गई ओवरऑल की बात। अब बात करें यूनिवर्सिटी की, तो यूनिवर्सिटी में आईआईएससी बेंगलुरु ने टॉप किया है। कॉलेज की बात करें तो कॉलेज में मिरांडा कॉलेज ने यहाँ पे फर्स्ट पोजीशन को होल्ड किया है। उसके बाद में हिंदू कॉलेज आता है, ठीक है ना, आपको ध्यान रखना है, मेरा ग्रेजुएशन वाला कॉलेज। उसके बाद में research इंस्टीट्यूशन की अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे आईआईएससी बेंगलुरु आपको देखने को मिल जाता है। इंजीनियरिंग की बात करें आईआईटी मद्रास आपको देखने को मिल जाता है। मैनेजमेंट की बात करें तो आईआईएम देखने को मिल जाता है। मेडिकल की बात करें तो All India Institute of Medical Science देखने को मिल जाता है। मतलब ये जो अलग अलग कैटेगरीज हैं, इन कैटेगरी में किस किस ने टॉप किया है। जैसे आर्किटेक्चर की कैटेगरी में आईआईटी रूप आईआईटी रुड़की ने टॉप किया है। तो इस प्रकार से आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे, इस प्रकार से इन रैंकिंग्स को तैयार किया जाता है। डेंटल की कैटेगरी के अंदर Saveetha Institute of Medical and Technical Science ने टॉप किया है। क्लियर हो गया। तो ये यहाँ पर रैंकिंग्स की हाईलाइट दी गई हैं। चलो आगे आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अच्छा हाँ, एक चीज़ और, क्या ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं? सर बिल्कुल क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आपको मैंने पिछले कुछ टाइम पे, यानी जब से हम लोगों ने इस Prelims Cracker सीरीज को स्टार्ट किया है, तो मैंने मतलब सौ तो आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करा दिए होंगे। हर रोज मैं आपको कहीं ना कहीं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कनेक्ट करके दिखा रहा हूँ, कुछ रिपीटेड आ रहे हैं, कुछ नए आ रहे हैं। जैसे यहाँ पे ये वाला क्वेश्चन आप देखोगे, इस पर्टिकुलर क्वेश्चन के अंदर किस चीज़ के बारे में पूछा गया, रैंकिंग के बारे में पूछा गया। ऐसे क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है ना। आप देखोगे रूल ऑफ लॉ इंडेक्स को रिलीज किया गया किसके थ्रू, डायरेक्टली पूछ लिया जाता है। जैसे यहाँ पे स्टेटमेंट वन में पूछा कि एनआईआरएफ को कौन रिलीज करता है, है ना। उसके बाद यहाँ पे ऐसे इंडेक्सेस, रिपोर्ट्स, इन सब चीज़ों को कौन रिलीज करता है, ऐसे क्वेश्चंस डायरेक्टली बनते हैं। इस चीज़ के अंदर इंडिया की रैंकिंग कैसी है आप लोग देख पाओगे, यहाँ पे रैंकिंग को तय किया गया है रूल ऑफ लॉ इंडेक्स के अंदर कैसे कैसे रैंकिंग सेट करी गई है। तो मेरा कहने का मतलब है क्वेश्चन आते हैं, इस वजह से एनआईआरएफ को अच्छे से पढ़ लेना। इसीलिए यहाँ पे पर्पज़ है कि आपको एक क्वालिटी MCQs को प्रोवाइड करवाया जा रहा है।
आगे आते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। प्रीवियस ईयर में डिफेंस से रिलेटेड भर भर के क्वेश्चन पूछे गए हैं, दिखाऊंगा आगे मैं। क्वेश्चन क्या बोलता है, which one of the following statement is are correct. अब यहाँ पे तीन स्टेटमेंट दिए गए हैं और बताना यह है कि तीनों स्टेटमेंट में से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। अब देखो, इस पर्टिकुलर टॉपिक को आपने पढ़ा नहीं होगा, नहीं पढ़ा होगा तो सॉल्व नहीं कर पाओगे, तो परेशान होने की जरूरत नहीं है, मैं क्वेश्चन भी सॉल्व करवाऊंगा और इस पूरे टॉपिक को पढ़ाऊंगा भी। अच्छा, ये क्वेश्चन किस चीज़ से संबंधित है? इस क्वेश्चन के अंदर बात की जा रही है Y three zero two three Dunagiri के बारे में। अब हुआ क्या है, रिसेंटली देखो पीआईबी का आर्टिकल है ये। रिसेंटली क्या हुआ है, हमारे जो डिफेंस मिनिस्टर हैं इन्होंने Y two sorry three zero two three Dunagiri को यहाँ पे लॉन्च कर दिया है। यानी ये क्या है, ये बेसिकली अभी मैं बता देता इसका आंसर, चलो कोई बात नहीं। ये एक फ्रीगेट है। फ्रीगेट क्या होता है, एक जहाज होता है। आपने देखा होगा जब हम लोग जहाज की बात करते हैं, जो लड़ाकू जहाज होते हैं, युद्ध में यूज किए जाते हैं, वॉर में, वो तीन प्रकार के होते हैं। कौन कौन से होते हैं? एक छोटा होता है, सबसे छोटा होता है जिसको हम लोग बोलते हैं कॉर्वेट। कॉर्वेट से बड़ा होता है वो होता है फ्रीगेट, और फ्रीगेट से भी बड़ा होता है डिस्ट्रॉयर। ये बहुत बड़े साइज का होता है और बहुत सारे हथियार इसके अंदर लगे हुए होते हैं। तो recently Y three zero two three Dunagiri को, ये बेसिकली एक फ्रीगेट है, इसको लॉन्च कर दिया गया है कोलकाता में। तो इसी वजह से आर्टिकल चर्चा में आया। तो अब देखो क्वेश्चन क्या बोलता है। पहला स्टेटमेंट बोलता है कि जो प्रोजेक्ट 17 ए फ्रीगेट्स है, ये बेसिकली यहाँ पर बात करता है किस चीज़ के बारे में कि हम ऐसे फ्रीगेट बनाएंगे, यानी प्रोजेक्ट 17 ए फ्रीगेट ऐसे फ्रीगेट बनाने के बारे में चर्चा करता है जो कि स्टिल्थ फ्रीगेट्स हों। स्टिल्थ फ्रीगेट का मतलब है वो ऐसे हम लोग इतनी हाई सिक्योरिटी में डेवलप करें कि वो रडार की कैटेगरी में ना आए, रडार की पकड़ में ना आए। रडार हर चीज़ को पकड़ सकता है। तो हम लोग इस प्रकार से फ्रीगेट्स को बनाते हैं, इस प्रकार से जहाज़ को बनाते हैं कि वो रडार भी ना पकड़ पाएगा उस जहाज़ को, ठीक है ना। ये आप लोग कह सकते हो, ये प्रोजेक्ट सेवनटीन वन ए की फ्रीगेट्स के अंदर बनाया जा रहा है। पहला स्टेटमेंट तो ये हो गया। दूसरा स्टेटमेंट ये हो गया Y three zero two three Dunagiri, ये हमारे project seventy one A seventeen A sorry frigate का हिस्सा है। तो क्या ये सही ऑप्शन है? बिल्कुल सही ऑप्शन है, क्योंकि हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, जैसा आप लोग देख पाओगे, है ना। वाई थ्री जीरो टू थ्री जो दूनागिरी है, ये बिल्कुल प्रोजेक्ट सेवनटीन ए का जो सेवनटीन ए फ्रीगेट है इसका हिस्सा है, क्योंकि जो हमारे डिफेंस मिनिस्टर है इन्होंने यहाँ पे अभी इस फ्रीगेट को लॉन्च किया है प्रोजेक्ट सेवनटीन ए के अंडर में। ये प्रोजेक्ट सेवनटीन ए क्या है ये भी आगे मैं आपको बताऊंगा। तीसरा स्टेटमेंट क्या बोलता है कि जो वाई थ्री जीरो टू थ्री है दूनागिरी, इसके अंदर क्षमता नहीं है कि यह ब्रह्मोस सुपरसोनिक मिसाइल को अपने ऊपर रख के चल सके। यानी इस जहाज के अंदर क्षमता नहीं है कि हम लोग ब्रह्मोस सुपरसोनिक मिसाइल को लगाएं। क्यों? क्योंकि उस मिसाइल की जो स्पीड है वो यहाँ पे साउंड से भी ज़्यादा आपको देखने को मिल जाती है।
तो बताओ इसमें से करेक्ट आंसर कौन सा है, कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है? ऑप्शन ए बोलता है one and two only, option B बोलता है two and three only, option C बोलता है वन एंड थ्री ओनली, या फिर ऑप्शन डी बोलता है तीनों के तीनों करेक्ट हैं। अब जैसे कि हम लोग इसको ऑलरेडी सॉल्व कर चुके हैं तो मैं आपको बता दूं इसका करेक्ट आंसर आपको वन एंड टू ओनली देखने को मिल जाता है। तो option A is the correct answer. चलो एक एक करके आप सारे स्टेटमेंट को डिकोड करते हैं और पूरे इशू को पढ़ते हैं। रिसेंटली क्या हुआ आपने समझ लिया कि यहाँ पे जो दूनागिरी है इसको लॉन्च कर दिया गया है हमारे डिफेंस मिनिस्टर के थ्रू। कौन से प्रोजेक्ट के अंडर में? प्रोजेक्ट 17A फ्रीगेट के अंडर में। अब प्रोजेक्ट 17A फ्रीगेट को लॉन्च किया गया है ताकि हम लोग क्या कर सकें, इन फ्रीगेट्स को बना सकें, हमारी नेवी को ये फ्रीगेट्स दे सकें। फ्रीगेट्स क्या होते हैं अभी मैं आपको बता चुका हूँ। अब प्रोजेक्ट 71A फ्रीगेट के अंदर, 71 बोल रहा हूँ बार बार, सॉरी माफी चाहूंगा, प्रोजेक्ट 17A फ्रीगेट जो है इस प्रोजेक्ट के अंदर में क्या है कि हम लोग लगभग सात स्टील फ्रीगेट्स को डेवलप कर रहे हैं। मतलब कि ऐसे फ्रीगेट जो कि रडार की पकड़ में भी ना आए, ऐसे फ्रीगेट्स को डेवलप किया जा रहा है। तो इस वजह से जो स्टेटमेंट वन है वो यहाँ पे करेक्ट हो जाता है। फिर देखो एक तो होता है प्रोजेक्ट 17A, दूसरा है आप लोग देख पाओगे एक हमारा है प्रोजेक्ट 17, दोनों के बीच में डिफरेंस है, ध्यान रखना। अभी हम जो बात कर रहे हैं वो प्रोजेक्ट 17A की बात कर रहे हैं। अब जो प्रोजेक्ट 17A है इसके अंदर हम लोगों ने काफी सारे फ्रीगेट्स को बनाने के ऊपर फोकस किया है, जिसमें से चार फ्रीगेट्स हमारे पास ऑलरेडी आ चुके हैं। आईएनएस नीलगिरी आ चुका है, आईएनएस हिमगिरी आ चुका है, आईएनएस उदयगिरी आ चुका है, नाउ आईएनएस दूनागिरी को भी लॉन्च कर दिया है। तो इस वजह से स्टेटमेंट टू जो है वो करेक्ट है कि हाँ ये बेसिकली एक फ्रीगेट है। तीसरा स्टेटमेंट क्या बोलता है? तीसरा स्टेटमेंट बोलता है कि जो दूनागिरी है इसके अंदर क्षमता नहीं है कि ये ब्रह्मोस मिसाइल को अपने ऊपर लेकर चल सके। तो ये गलत है, क्योंकि इस वाले फ्रीगेट के अंदर मैंने आपको बताया फ्रीगेट क्या है, लड़ाकू जहाज है, इसके अंदर बहुत सारे वेपन्स मिसाइल्स वगैरह लगाए गए हैं। तो ब्रह्मोस मिसाइल को भी लगाया गया है, तो ब्रह्मोस मिसाइल को ये कैरी करता है, इस वजह से स्टेटमेंट थ्री जो है वो करेक्ट नहीं है। ठीक है ना, आगे आते हैं। आई होप आपको यहाँ पे अच्छे से सारी चीज़ें समझ में आ चुकी हैं। अब एक सिंपल सी बात है, जब आप लोग करंट अफेयर पढ़ोगे तो बस खाली इतना जान लेना कि सर ये प्रोजेक्ट 17A फ्रीगेट है क्या। देखो प्रोजेक्ट 17A फ्रीगेट हम लोग प्रोजेक्ट 17 को फॉलो करते हुए लेकर आए हैं। हमारा एक पी सेवनटीन प्रोजेक्ट भी है और एक पी सेवनटीन ए है, दोनों के बीच में डिफरेंस है जैसे मैंने आपको बताया। अब पी सेवनटीन ए थोड़ा सा ज़्यादा मजबूत देखने को मिलेगा। इसके अंदर हमें सात फ्रीगेट्स बनाने हैं, सात में से चार फ्रीगेट्स ऑलरेडी हमारे पास आ चुके हैं जैसा मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया। अब चार आ चुके हैं तो अभी हमारे पास में तीन बचे हुए हैं, ठीक है ना। तो वो जो तीन है वो आने वाले टाइम पर डेवलप होते रहेंगे और आते रहेंगे। तो ये था हमारा पी सेवनटीन ए। अब सर क्या ऐसे क्वेश्चन आते हैं? हाँ बिल्कुल आते हैं। साल 2019 का क्वेश्चन देखो, मतलब पूछ लेता डायरेक्ट। जैसे यहाँ पे किस चीज के बारे में चर्चा की गई है, यहाँ पे चर्चा की गई है Y three zero two three Dunagiri के बारे में। तो ऐसे पूछा जा सकता है कि सर ये है क्या, देखो यहाँ पे एक क्वेश्चन आया 2019 में, दो स्टेटमेंट दिए गए, बताना है कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। पहला स्टेटमेंट बोलता है आईएनएस सिंधु कोश एक एयरक्राफ्ट कैरियर है। दूसरा स्टेटमेंट बोलता है आईएनएस विराट एक सबमरीन है। अगर आप लोगों ने ये टॉपिक पढ़ रखे होंगे तो आराम से सॉल्व कर सकते हो। देखते हैं यहाँ पर इसका क्या आंसर है। देखो इसका आंसर आपको डी देखने को मिलेगा। आईएनएस सिंधु कोश एक एयरक्राफ्ट कैरियर नहीं है, आईएनएस सिंधु कोश एक खुद एक जहाज है, ठीक है ना। तो आप लोगों को ध्यान रखना है। सॉरी, यहाँ पे एक लीडशिप है जो बेसिकली यहाँ पर बोल सकते हो कि डीजल इलेक्ट्रिक सबमरीन की कैटेगरी के अंदर देखने को मिलती है। उसके बाद में जो ये आईएनएस विराट है ये एक सबमरीन यहाँ पे लिखा हुआ है, तो आईएनएस विराट बेसिकली एक एयरक्राफ्ट कैरियर है। तो दोनों के नाम आप कह सकते हो एक्सचेंज कर दिए गए हैं, तो ये दोनों अपोजिट देखने को मिलेंगे। तो ऐसे क्वेश्चन डायरेक्टली बन जाते हैं, ऊपर वाला सबमरीन है, नीचे वाला यहाँ पर एयरक्राफ्ट कैरियर है, लेकिन यहाँ पे इन्होंने बोल दिया ऊपर वाला एयरक्राफ्ट कैरियर है और नीचे वाला सबमरीन है। तो ऐसे कंफ्यूजिंग स्टेटमेंट वाइज क्वेश्चन बन जाते हैं। ये साल 2009 में पूछा गया था। फिर देखो साल 2008 में फिर से क्वेश्चन पूछा गया। क्वेश्चन क्या था, in the context of Indian defence Dhruv क्या है? ऑप्शन ए बोलता है ध्रुव एक एयरक्राफ्ट है, बी मिसाइल है, सी एडवांस लाइट हेलीकॉप्टर है, या फिर डी इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल है। तो ऐसे क्वेश्चन बन जाते हैं। इसका करेक्ट आंसर आपको सी देखने को मिलेगा, ध्रुव एक एडवांस लाइट हेलीकॉप्टर है, ठीक है ना। फिर आप देखो 2008 में एक और क्वेश्चन पूछा गया, हम लोग किसी देश से अगर परचेज करते हैं कोई डिफेंस सिस्टम तो पूछ लिया जाता है। एक क्वेश्चन ये पूछा गया जो Barak anti missile defence system है ये कौन से देश से परचेज किया है हम लोगों ने, इसराइल से परचेज किया है। इसका करेक्ट आंसर ये हो जाएगा। अभी हम लोग एस फोर हंड्रेड किससे परचेज कर रहे हैं, जरा नीचे comment सेक्शन बताओ, इसी में यहाँ पर इसी ऑप्शन में वो कंट्री अवेलेबल है। तो एस फोर हंड्रेड सिस्टम कौन से देश से परचेज किया जा रहा है, नीचे comment सेक्शन में फटाफट उसका नाम बता दो, ठीक है ना। तो ऐसे क्वेश्चन बनते रहते हैं। चलो थर्ड क्वेश्चन पर आते हैं। थर्ड एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, आप लोग देख पा रहे हो लेवल बिल्कुल मैच करता है यूपीएससी के प्रीलिम से। तो अगर आप लोग बहुत अच्छे से रिलीजियसली अगर फॉलो करो इस पूरे वीडियो को तो बहुत हेल्प आपको मिलने वाली है, इसकी मैं गारंटी देता हूँ। क्वेश्चन क्या बोलता है, which of the following countries constitute I two U two. अब रिसेंटली मैंने आपको आई टू you to के बारे में पढ़ाया है, आपको याद होगा, बहुत डिटेल से लगातार दो दिन पढ़ाया था। तो I two U two basically यहाँ पर एक ग्रुप है चार देशों का, ठीक है ना। तो यहाँ पे आपको सात देशों के नाम दिए गए हैं और इस बार ऐसे क्वेश्चन भी आए थे। आपने जो सोलर 2022 का जो प्रीलिम्स का पेपर देखा है, सोलर फ्लेयर वाला क्वेश्चन देखा होगा, उसके अंदर सात ऑप्शन दिए गए थे और ऐसे फिर नीचे ऑप्शन दिए गए थे, मतलब सात ऐसे दिए गए थे और नीचे फिर ऑप्शन भी ऐसे दिए गए थे। तो बिल्कुल उस वाले पैटर्न के बेसिस पर एक क्वेश्चन तैयार किया गया है, ठीक है ना। साल 2022 में भी ऐसा क्वेश्चन आया है। तो आई टू you to पता है आपको। अब क्यों है चर्चा में, आई टू you to का समिट हुआ रिसेंटली, इस वजह से ये चर्चा में आया। इन चारों कंट्रीज के ग्रुप ने फोकस किया कि हम लोग फूड पार्क्स को बनाएंगे, ठीक है, इंडिया के अंदर फूड पार्क्स को बनाया जाएगा, तो इसी वजह से ये चर्चा में था। अब यहाँ पे बोला गया इन सात देश में से I two U two basically जो चार कंट्रीज है वो आपको कौन सी देखने को मिलेंगी? Option A Iran, option two India, यहाँ पे फिर three Israel, UK, USA, UAE और इराक। अब बताना है कि आपको करेक्ट आंसर सॉल्व करना है using the codes given below. नीचे आपको कोड दिए गए। ऑप्शन ए बोलता है one two four and five only, मतलब कौन कौन सी आई टू you to के अंदर वन टू फोर फाइव आते हैं, या फिर ऑप्शन बी बोलता है one three four and five only, या फिर वन थ्री फोर फाइव, या फिर आप कह सकते हो ऑप्शन सी बोलता है two three five and six only, या फिर ऑप्शन डी बोलता है two four five and seven only. तो ये भी बहुत कंफ्यूजिंग क्वेश्चन, मतलब स्टेटमेंट ऐसे है कि दिमाग घूम जाए, लेकिन आप पहले से प्रैक्टिस करोगे तो एक हैबिट सा बना रहेगा। ऐसा क्वेश्चन अब की बार भी आया था, फिर से रिपीट कर रहा हूँ। तो यहाँ पे आप लोग यहाँ पे वीडियो को पॉज करके इसको सॉल्व करने की कोशिश करो। चलो मैं आपको इसका आंसर बताता हूँ। वैसे इसका करेक्ट आंसर आपको सी देखने को मिल जाएगा। सी में कौन कौन से देखने को मिलेंगी कंट्रीज, तो I two U two basically चार कंट्रीज का ग्रुप है। वो चार कंट्रीज कौन कौन सी हैं? वो है इंडिया, इसराइल और यूएसए और साथ ही साथ में आप देख पाओगे यूएई। इन चार कंट्रीज का ये ग्रुप है। तो इस वजह से यहाँ पर इंडिया, इसराइल, यूएसए, यूएई, तो two three five six, two three five six जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाता है। ठीक है ना, आगे आते हैं। अब जैसा मैंने आपको बताया कि इनकी एक मीटिंग होती है। अच्छा एक चीज़ और, I two U two, I two U two नाम से पता चल रहा है, आई से दो कंट्री है इंडिया इसराइल, और यू से दो कंट्री है यूएसए और यूएई। बट एक चीज़ और ध्यान रखना, आई टू you to को हम लोग वेस्ट एशियन क्वाड के नाम से भी जानते हैं और साथ ही साथ में मिडिल ईस्ट एशिया के नाम से भी जानते हैं, यानी जो मिडिल ईस्ट क्वाड है उसके नाम से भी जानते हैं। तो ये तीन नाम है जिसके बारे में ध्यान रख सकते हो, क्योंकि क्वेश्चन जो है किसी भी नाम से पूछे जा सकते हैं। अब ये आई टू you to जो ग्रुप है इसको कब बनाया गया था? इसको बनाया गया था अक्टूबर 2021 में, पिछले साल की बात है, तब इसको बनाया गया। यहाँ पे आप जब देखोगे तो वेस्ट एशिया वाला रीजन ये कहलाता है मैप के अंदर, ठीक है, जिसमें ईरान, इराक, सीरिया, टर्की ये सारे देश देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर आपको यूएई देखने को मिल रहा होगा, ये रहा यूएई, ठीक है ना। और इधर आपको देखने को मिलेगा ये येलो कलर में यह है इसराइल, जिसको मैंने रेड कलर का बना दिया। अब इधर यह है इसराइल और इधर आपको यूएई इधर देखने को मिल जाएगा, ठीक है। और इसके अलावा जब इधर जाओगे, पाकिस्तान से इधर जाओगे तो इंडिया देखने को मिल जाएगा, और इधर चलोगे तो यहाँ पे आपको अमेरिका देखने को मिल जाएगा। तो ये चार कंट्रीज़ का पूरा का पूरा ग्रुप है। तो इन चारों कंट्रीज़ का फोकस ये है कि हम लोग इस वाले पर्टिकुलर रीजन पे ध्यान दें, यहाँ पे जो पूरा का पूरा वेस्ट एशिया वाला पोर्शन है यहाँ पे ग्रुप को बनाएं। तो इंडिया को वैसे भी फायदा है क्योंकि इंडिया का प्रेजेंस पहले इस पर्टिकुलर रीजन में था भी नहीं, अब इंडिया को भी यहाँ पे प्रेजेंस मिल चुका है, ठीक है ना। इसको, इसी रीजन को हम लोग मिडिल ईस्ट के नाम से भी जानते हैं, ध्यान में रखना। ये पर्टिकुलर रीजन मिडिल ईस्ट का कहलाता है, जिसमें यूएई और इसराइल दोनों आते हैं, जो कि आई टू you to का पार्ट हैं। इसी वजह से इसको मिडल ईस्ट क्वाड के नाम से भी जानते हैं।
अब क्या क्वेश्चन पूछे जाते हैं ऐसे? बिल्कुल क्वेश्चन पूछे जाते हैं। साल 2020 के अंदर डायरेक्टली पूछा गया जी ट्वेंटी के अंदर कितनी कंट्रीज आती हैं, मतलब ऑब्वियसली बात है जी ट्वेंटी के अंदर 20 देश आते हैं, लेकिन ऑप्शन में आपको यहाँ पर आ, कह सकते हो कुछ कंट्रीज के नाम दिए गए हैं। बताना है कि इन ऑप्शन में से कौन सा एक ऑप्शन करेक्ट है जिसके अंदर चार कंट्रीज मेंशन और चारों की चारों जी ट्वेंटी का हिस्सा हैं। तो in which one of the following group are all the four countries members of G twenty. तो कौन सा ऐसा ग्रुप देखने को मिलेगा चारों में से जिसमें से सारे के सारे देश जी ट्वेंटी का हिस्सा है। चलो इस क्वेश्चन को अब आपको सॉल्व करना है, पहले मैं पढ़ा चुका हूं, आज आप लोग इस क्वेश्चन का आंसर देना नीचे comment सेक्शन में। अब एक चीज और देखो, अब क्या होता है, ये क्वेश्चन नंबर 46 था साल 2021 के अंदर। साल 2021 में क्वेश्चन पूछा गया था। अब यहाँ पे मैंने क्या बोला कि आई टू you to का जो नाम है ना वो अलग-अलग नाम देखने को मिलता है। कौन-कौन सा नाम देखने को मिलता है? एक तो मिडिल ईस्ट क्वाड के नाम से भी जानते हैं और वेस्ट एशिया क्वाड के नाम से भी जानते हैं। तो साल 2021 के अंदर जो क्वेश्चन पूछा गया था वो बेसिकली मिडिल ईस्ट क्वाड के नाम से पूछा गया, मतलब डायरेक्टली ऐसे ही क्वेश्चन पूछा गया था। अब जिसका ये पेपर था वो गलत लगा के आया है, देखो यहाँ पे ये ऑप्शन गलत लगा के आया है। अब यहाँ पे क्वेश्चन क्या था, in the recently formed grouping of countries generally known as Middle East Quad. तो यहाँ पे बताना यह है कि जो मिडिल ईस्ट क्वाड है इसमें इंडिया तो हिस्सा है ही, इंडिया के अलावा बाकी और कौन से तीन मेंबर्स हैं, नीचे comment सेक्शन में जरा इसका आंसर दे तो फटाफट देखते हैं यहाँ पर आप लोगों ने इन चीज़ों को अच्छे से सुना है या नहीं सुना है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। यहाँ पे क्या बात की जा रही है, मिशन शक्ति के बारे में। मिशन शक्ति भी रिसेंटली चर्चा में था, पीआईबी का आर्टिकल आपको ये दिख रहा होगा, ठीक है ना। तो ministry of women and child development ने कुछ अभी डिटेल गाइडलाइंस जारी करी हैं मिशन शक्ति को लेकर। मिशन शक्ति क्या करता है, विमेन एम्पावरमेंट को बढ़ावा देता है, विमेन को एक सिक्योरिटी प्रोवाइड करवाने का काम करता है। अब देखो यहाँ पे क्या बोला गया, मिशन शक्ति के संबंध में आपको तीन स्टेटमेंट्स दिए गए हैं। पहला स्टेटमेंट क्या बोलता है कि मिशन शक्ति एक इंटीग्रेटेड विमेन एम्पावरमेंट प्रोग्राम है, तो ये तो आप समझ गए होंगे, अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया। दूसरा स्टेटमेंट ये बोलता है मिशन शक्ति को लॉन्च किया गया था during the fifteenth finance commission. Third statement बोलता है one stop one centre, women helpline और बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ प्रोग्राम, ये तीनों के तीनों मिशन शक्ति प्रोग्राम का ही हिस्सा है। अब तीनों स्टेटमेंट में से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है आपको बताना है। Option A one and two only, option B two and three, option C one only या फिर ऑप्शन डी तीनों के तीनों करेक्ट हैं। कोशिश करो इसका एक आंसर देने की। चलो इस आंसर को डिकोड करते हैं। इसका करेक्ट आंसर आपको देखने को मिल जाएगा डी, तीनों के तीनों स्टेटमेंट्स आपको करेक्ट देखने को मिलेंगे। चलो डिस्कस करते हैं मिशन शक्ति है क्या, एक एक करके स्टेटमेंट्स को एनालाइज करेंगे। तो मिशन शक्ति एक इंटीग्रेटेड विमेन एम्पावरमेंट प्रोग्राम है, विमेन की सेफ्टी, सिक्योरिटी और उनको पावर देने के बारे में चर्चा करता है। तो इस वजह से स्टेटमेंट वन तो सर पहले करेक्ट हो जाता है।
दूसरा स्टेटमेंट, मिशन शक्ति को लॉन्च किया गया था फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन के दौरान, लगभग 2021 से लेकर 2025-26 तक के पीरियड के लिए यहाँ पर इसको लॉन्च किया गया है। तो इस वजह से स्टेटमेंट टू भी जो है वो करेक्ट हो जाता है। थर्ड स्टेटमेंट क्या बोलता है, देखो मिशन शक्ति की जब हम लोग बात करते हैं तो इसके अंदर दो कंपोनेंट्स डाले गए हैं। दो कंपोनेंट्स कौन कौन से हैं, एक है संबल और एक समर्थ्या। संबल क्या बोलता है, ये बात करता है विमेन की सेफ्टी और सिक्योरिटी के बारे में, और इसी संबल के अंदर, इसी कंपोनेंट के अंदर और भी स्कीम्स को डाल रखा है, जैसे one stop centre, women helpline, Beti Bachao Beti Padhao, इन तीनों अलग अलग स्कीम्स को भी यहाँ पर इसके अंदर इंक्लूड कर रखा है, ठीक है ना। तो आप कह सकते हो इसका एक कंपोनेंट संबल देखने को मिलता है, तो ये स्कीम्स भी यहाँ पर जो है इसी प्रोग्राम का पार्ट है, किसका, मिशन शक्ति का। तो इस वजह से जो थर्ड स्टेटमेंट है वो भी करेक्ट हो जाता है। तो I hope आप लोगों ने अच्छे से सीख लिया है मिशन शक्ति के बारे में और तीनों स्टेटमेंट्स के बारे में जान लिया है। तो संबल समझ में आ गया। समर्थ्या की बात करें तो बेसिकली दो कंपोनेंट की बात करें तो संबल क्लियर हो गया। समर्थ्या ये भी बेसिकली विमेन एम्पावरमेंट को लेकर बात करता है। अब समर्थ्या से पहले मतलब इसके अंदर पहले काफ़ी सारी स्कीम्स हुआ करती थी, उज्जवल, स्वधर गृह, ठीक है, वर्किंग विमेन हॉस्टल, ये प्रकार की स्कीम्स इसके अंदर हुआ करती थी। लेकिन अभी के टाइम पर जैसे ऊपर वाले कंपोनेंट में ये अलग अलग स्कीम्स आती हैं ना, वैसे ही समर्थ्या के अंदर कुछ एग्जिस्टिंग स्कीम्स आती हैं। जैसे आप लोग यहाँ पर देख पाओगे, ये हो गया national creche scheme for children of working mothers, ठीक है, जो महिलाएं काम कर रही हैं उनके बच्चों के लिए लेकर आई गई है। प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना माओ के लिए लेकर आई गई है। तो इन स्कीम्स को भी इंक्लूड किया गया है समर्थ्या के अंदर। तो क्वेश्चन ऊपर से भी बन सकता है या नीचे से ही बन सकता है, तो कहीं से ही बन सकता है, तो आप आराम से अब यहाँ पे सॉल्व कर पाओगे। अच्छा, यहाँ पे जो मिशन शक्ति है इसका ऑब्जेक्टिव क्या है? देखो इसका ऑब्जेक्टिव ऑब्वियसली बात है, ये सिंपल से पॉइंट्स लिखे हुए हैं। जैसे पहला ऑब्जेक्टिव क्या है, वेमेन को एक सपोर्ट प्रोवाइड करवाना, वेमेन के प्रति जो वॉयलेंस हो रहा है उसको रोकना, वेमेन के प्रति जो क्राइम और वॉयलेंस है उसको रोकना, ठीक है, वेमेन को जो गवर्नमेंट सर्विसेज आ रही हैं वो यहाँ पे उनको उसके बारे में पता होना, गवर्नमेंट स्कीम्स के बारे में वेमेन को यहाँ पे जागरूक करना, तो वो सारे यहाँ पर बेनिफिट्स देखने को मिल जाते हैं, ऑब्जेक्टिव्स देखने को मिल जाते हैं मिशन शक्ति के। नाम से पता चल रहा है मिशन शक्ति। आगे आते हैं अगले पर्टिकुलर क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन भी बहुत इंटरेस्टिंग और बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो बहुत ज़्यादा चर्चा में है मंकी पॉक्स। अब मंकी पॉक्स मैंने इतनी बार पढ़ा है कि आप लोग घोट के पी गए होंगे। अब मंकी पॉक्स को लेकर एक इंटरेस्टिंग सा क्वेश्चन है और इस बार चांसेस है कि क्वेश्चन बन भी जाए। क्वेश्चन क्या है, मंकी पॉक्स को लेकर दो स्टेटमेंट दिए गए हैं। पहला स्टेटमेंट ये बोलता है there are no treatments specifically for monkey pox virus infection. Monkey pox virus infection को लेकर कोई भी इलाज अभी के टाइम पर नहीं है। दूसरा स्टेटमेंट बोलता है जो ह्यूमन टू ह्यूमन ट्रांसमिशन है वो मतलब सिर्फ और सिर्फ ह्यूमन टू ह्यूमन ट्रांसमिशन ही होता है इस मंकी पॉक्स के अंदर में। अब बताओ कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। पहला स्टेटमेंट बोलता है वन ओनली, दूसरा टू ओनली, तीसरा बोथ वन एंड टू, या फिर चौथा नीदर वन नर टू। इसका करेक्ट आंसर क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर आपको देखने को मिलेगा वन ओनली। सिर्फ पहला स्टेटमेंट करेक्ट है, दूसरा स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है। क्यों? देखो जब भी मैंने आपको मंकी पॉक्स वायरस के बारे में पढ़ाया है हमेशा सबसे पहली लाइन आपको मैंने यही पढ़ाई है कि मंकी पॉक्स जो है ये एक वायरल जोनोटिक डिजीज है, ये एनिमल से ह्यूमंस में ट्रांसमिट होता है। और यहाँ पे क्या बोला गया है, ये केवल ह्यूमन टू ह्यूमन ट्रांसमिशन होता है। तो इस वजह से ये स्टेटमेंट जो है आपका रॉन्ग हो जाता है और पहला स्टेटमेंट आपका करेक्ट हो जाता है, ठीक है ना। तो ये मैंने आपको कई बार पढ़ाया हुआ है। अब मंकी पॉक्स वायरस के बारे में बात करें तो मंकी पॉक्स वायरस होता है एक वायरस की वजह से, जिसका नाम है ऑर्थो सॉरी ऑर्थोपॉक्स वायरस। ये पॉक्सीविराइडे फैमिली से बिलोंग करता है। Now monkey pox virus का नेचुरल होस्ट कौन है अभी भी क्लियर नहीं है, कहाँ से निकल कर आया है। लेकिन ये मंकी पॉक्स वायरस बंदरों के साथ साथ जो चूहे हैं, उस माइस है, स्क्वायरल है, डॉग्स है, रैबिट्स है, इनके अंदर भी देखने को मिल जाता है। बाकी सबसे पहली बार मंकी पॉक्स वायरस का केस कहाँ पे आया था? इसको सबसे पहली बार रिपोर्ट किया गया था 1958 में मंकीज के अंदर, कहाँ पे? डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो में, यानी अफ्रीकन एक कंट्री के अंदर, ठीक है। फिर उसके बाद में ह्यूमंस के अंदर भी यहीं पे पाया गया था। लेकिन 2017 में क्या होता है, चीज़ें पलट जाती हैं। नाइजीरिया एक ऐसा देश बनता है, अगेन ये भी एक अफ्रीकन कंट्री है, नाइजीरिया के अंदर मंकी पॉक्स के बहुत सारे केसेस निकल कर आ जाते हैं और आप कह सकते हो लगातार इतने केसेस आ जाते हैं कि नाइजीरिया के अंदर मंकी पॉक्स को एक एंडेमिक डिक्लेयर कर दिया जाता है। जैसे पेंडेमिक होता है ना, महामारी जो कि पूरे दुनिया में फैल चुकी है, वैसे अगर एक पर्टिकुलर रीजन में फैल जाए तो उसको एंडेमिक डिक्लेयर कर दिया जाता है। तो नाइजीरिया के अंदर इसको एंडेमिक डिक्लेयर कर दिया गया, ठीक है ना। तो मंकी पॉक्स के बारे में ये कुछ डेटा आप लोग ध्यान में रख सकते हो। बाकी मंकी पॉक्स वायरस के लक्षण क्या क्या हैं, सिम्टम्स की बात करें तो जैसे यहाँ पे स्मॉल पॉक्स के अंदर होता था ना, छोटे छोटे दाने हो जाते हैं शरीर के ऊपर, वैसे आपको मंकी पॉक्स वायरस के अंदर देखने को मिलेगा। ट्रीटमेंट की बात करें, देखो अभी भी कोई स्पेसिफिक ट्रीटमेंट या वैक्सीन अवेलेबल नहीं है मंकी पॉक्स इन्फेक्शन के लिए, ये बात ध्यान में रखना। कोई भी स्पेसिफिक ट्रीटमेंट और वैक्सीन अवेलेबल नहीं है। तो आप कहोगे कैसे ठीक कर रहे हैं हम लोग फिर मंकी पॉक्स को? तो मंकी पॉक्स को ठीक किया जा रहा है किस बेसिस पर? देखो मंकी पॉक्स से पहले स्मॉल पॉक्स भी बहुत ज़्यादा फैला था और स्मॉल पॉक्स को हमने दुनिया भर से ख़त्म कर दिया। कैसे ख़त्म किया? उसके लिए हमने एक वैक्सीन बनाई थी, तो उसी वैक्सीन का इस्तेमाल किया जा रहा है मंकी पॉक्स को टैकल करने में। लेकिन मंकी पॉक्स के लिए स्पेसिफिक कोई भी वैक्सीन नहीं देखने को मिल रही है। इस वजह से जो पहला स्टेटमेंट है वो बिल्कुल करेक्ट है कि कोई भी ट्रीटमेंट नहीं है स्पेसिफिकली मंकी पॉक्स वायरस के लिए, ठीक है ना। जो भी ट्रीटमेंट है वो बेसिकली स्मॉल पॉक्स का ट्रीटमेंट है, वही हम लोग मंकी पॉक्स के लिए यूज कर रहे हैं। क्लियर हो गया। अब देखो ऐसे क्वेश्चन डिजीजेस को लेकर बनते हैं। साल 2014 का ये क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। कंसीडर द फॉलोइंग डिजीजेस. तीन डिजीज के नाम दिए गए, diphtheria, chicken pox, small pox. बताना यह है कि कौन सी डिजीज यहाँ पर इंडिया में इरेडिकेट हो चुकी है, पूरी तरह से खत्म कर दी गई है। Option A one and two only, option B three only, option C तीनों खत्म कर दी गई, या फिर ऑप्शन डी कोई सी भी खत्म नहीं हुई है। तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन बी सिर्फ और सिर्फ आप देख पाओगे, यानी जो स्मॉल पॉक्स है वो अभी इंडिया से इरेडिकेट हो चुका है, खत्म हो चुका है।
उसके बाद एक और क्वेश्चन पूछा गया था डिजीज़ को लेकर साल 2005 में, न्यूमोकोनोसिस, ये बेसिकली वर्कर्स को अफेक्ट करता है। कौन से वर्कर्स को अफेक्ट करता है जो कहाँ पे काम करते हैं, टैनरीज के अंदर, कोल माइनिंग इंडस्ट्री में, डिस्टिलरी में या फिर ग्लास इंडस्ट्री में। तो न्यूमोकोनोसिस क्या है, एक रेस्पिरेटरी डिजीज़ है जो कि यहाँ पे कूड़े और जो धूल मिट्टी है उससे हो जाती है, हमारा रेस्पिरेटरी सिस्टम डैमेज हो जाता है। तो बेसिकली यहाँ पर ये बहुत कॉमन है किस चीज़ के अंदर, कोल माइनिंग इंडस्ट्री के अंदर। जब कोयले की खुदाई होती है तब काफ़ी डस्ट निकलता है। तो जो न्यूमोकोसिस है ये उन वर्कर्स को अफेक्ट करता है जो कि कोल माइनिंग इंडस्ट्री में काम करते हैं। तो इस वजह से बीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो ऐसे क्वेश्चंस भी आप लोग देख पाओगे, ठीक है ना, क्लियर हो गया। आगे आते हैं। अब आज का आपका प्रैक्टिस वाला क्वेश्चन, आपके लिए वीडियो के लास्ट में एक प्रैक्टिस क्वेश्चन भी है। तो प्रैक्टिस क्वेश्चन क्या है इसको फटाफट देखते हैं, लेकिन उससे पहले मैं आपको, अच्छा चलो प्रैक्टिस क्वेश्चन पहले दे देता हूँ। क्वेश्चन क्या बोलता है, ये यूपीएससी पहले ही पूछ चुका है, हालांकि दूसरे तरीके से पूछा था, ये क्वेश्चन दूसरे तरीके से। ये बात करता है गोलन हाइट्स के बारे में। तो जो गोलन हाइट्स हैं ये रिसेंटली न्यूज़ में देखने को मिला है, ये कौन से देश में लोकेटेड है? Option A UAE, option B Turkey, option C Israel या फिर ऑप्शन डी मोरक्को। तो इसका सही आंसर नीचे comment सेक्शन में दो फटाफट, और ट्राई करो कि बिल्कुल सही आंसर दो क्योंकि काफ़ी बार आप लोग पढ़ चुके हो। अब हम लोग बात करते हैं कल वाले प्रैक्टिस क्वेश्चन की। तो ये कल का प्रैक्टिस क्वेश्चन है, कल आपको ये क्वेश्चन दिया गया था, देखते हैं किस किस ने सही सॉल्व किया था। तो यहाँ पे आपसे पूछा गया था रेड पांडा के रेफरेंस में तीन स्टेटमेंट दिए गए। रेड पांडा एक स्टेट एनिमल है सिक्किम का, दूसरा स्टेटमेंट इसको क्रिटिकली एंडेंजर्ड कैटेगरी के अंदर रखा गया है आईयूसीएन के रेड लिस्ट में, इसको प्रोटेक्ट किया गया है साइट्स के अपेंडिक्स वन में। तो कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है? तो इसका आंसर है वन एंड थ्री ओनली। तो बिल्कुल सिक्किम का स्टेट एनिमल है रेड पांडा, और दूसरा इसको अपेंडिक्स वन में जो साइट्स की कैटेगरी के अंदर है वहाँ पे अपेंडिक्स वन में रखा गया है। तो इसका सी जो है वो स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है। ये दूसरा वाला ऑप्शन इनकरेक्ट है। दूसरा वाला ऑप्शन इनकरेक्ट क्यों है? क्योंकि आईयूसीएन लिस्ट के अंदर जब हम लोग बात करते हैं तो red panda critically endangered category में नहीं है, वो सिर्फ और सिर्फ एंडेंजर्ड कैटेगरी में, एक क्रिटिकली एंडेंजर्ड कैटेगरी, एक एंडेंजर्ड कैटेगरी है, तो वो एंडेंजर्ड कैटेगरी के अंदर देखने को मिलता है। इस वजह से स्टेटमेंट टू जो है वो यहाँ पे गलत है, ठीक है ना। तो रेड पांडा के बारे में ऑलरेडी हम लोग काफ़ी बार डिस्कशन कर चुके हैं, ये मैंने कुछ पॉइंट्स आपको रेड पांडा से संबंधित प्रोवाइड करवा दिए हैं। चलो आगे आते हैं। नाउ अब इसी के साथ करते हैं लेक्चर को समाप्त। यार वीडियो पे जो लाइक का बटन है उसको दबा देना, जो हमारा टारगेट है उसको अचीव करवा देना। नाउ इसी के साथ करते हैं लेक्चर को समाप्त। मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।